जैपुर से बड़ी खबर का रुक कर दे जैपुर के वैशाली नगर से बड़ी खबर सामने आ रही है वनप्लस के शोरूम में बड़ी चोरी की बारदात हुई है शोरूम से करीब 234 मोबाइल पार किये गए है एक करोड सोला लाख रुपे के मोबाइल चोरी के गए है आठ लाख रुपे की नगदी पर भी हाथ साब क्या गया है CCTV कैमरों की DVR भी साथ ले गए है चोर वैशाली थाना पुलिस मामले की जाज कर रही है गोविन नगर मोर के पास की ये पूरी घटना ये पूरी चोरी की वारदात तो बड़ी कबर से आप कुम खातिब करा रहे है बड़ी कबर सामने आ रही है जैपुर के वैशाली नगर से जहां पर बन प्लस के शोरूम में बड़ी चोरी की वारदात गुई है शोरूम से करीब 234 मोबाइल जो हैं वो पार्के गए हैं एक करोर 16 लाग की मोबाइल जो हैं वो पार्के गए हैं तो वही 8 लाक रुपे की नगदी पर भी हाथ साफ क्या गया है CCTV कैमरों की DVR भी चोड जो है वो साथ ले गया है ताकि कोई सबूत वहाँ पर पुलीस को हाथ ना लगे तस्वीरें इस वक्त आपको दिखा रहें फर्स इंडिया ये सूपर exclusive तस्वीर आपको दिखा रहा है कि वहीं शोरूम है जहां पर इस पूरी चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया है तस्वीरें साफ तोर पर बैया करी किस तरीके से चोड जो है वो मोबाइल के डिबों से मोबाइल चुरा कर ले गए बाकी ऐसे सरीज भी चुरा कर ले गए तो खाली डिबे वहीं पर छोड़ कर चले गए तो वहीं जो नकदी रखी वही थी शोरूम में उस पर भी चोरों ने हाथ साफ क्या है तो वहीं ये सूपर एक्सक्लूजिव तस्वीर आपको जैपूर में वेशाली नगर में जहां OnePlus के शोरूम में चोरी की वारदात हुई है शोरूम से करीब 234 जो मोबाइल है वो पार किये गए हैं तो वहीं एक करोड 16 लाक रुपे के मोबाइल जो हैं वो चोरी किये गए हैं ये अनुमानित कीमत है जो मोबाइल फोन से जिनकी च चोरी हुई है तो वहीं आठ लाक रुपे की नगदी जो शोरूम में रखी थी उस पर भी चोरों ने हाथ साफ किया है CCTV कैमरों की DVR भी चोर अपने साथ ले गए हैं वैशाली थाना पुलेस मामले की जाच कर रही है गोविन नगर मोड के पास की ये चोरी की वार्दात वैशाली नगर में गोविन नगर मोड के पास ये पूरी घटना हुई अब ये पर आप वोजी किस तरह की पास है ये गोविन नगर मोड पर वन प्लस मोबाइल कंपनी का फ्रेंचाइज जी है नितिन जी की पास है आज जब सुबह हमें इतला मिली कि इसने स्टोर में चोरी हो गई हैं यहां पर मोबाइल चोरी कि यह हैं जो एक काउंट कर रहा मोबाइल आपनारे जो सिंगर्पिंट की है वह भी टीम को पुलवाई जा चुकि आसपास ही केमरे बगार हम देखने हैं वारता तरीका जब सुबह जो आए जो रेगुलर रूटीन में इस परकार से आते हैं और यह खोलते हैं अपने शेटर को उसी परकार से शेटर बंद था चाबी से इन्होंने खोला है लेकिन संभवत है शेटर को उंचा करके और फिर उसमें अंदर प्रवेश किये गए